चाइल्ड हेल्पलाइन टीम ने सादुलपुर रेलवे स्टेशन से नाबालिग का किया रेस्क्यू, परिजनों की कर रहे तलाश। Churu की चाइल्ड हेल्पलाइन टीम ने शुक्रवार शाम को सादुलपुर रेलवे स्टेशन से एक आठ वर्षीय नाबालिग का रेस्क्यू किया है। नाबालिग बालक अपने बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता पा रहा। चाइल्ड हेल्पलाइन टीम ने बालक की काउंसलिंग कर उसका सामान्य स्वास्थ्य परीक्षण करवाया और उसे बाल कल्याण समिति के समक्ष पेश किया। चाइल्ड हेल्पलाइन टीम के जिला परियोजना अधिकारी पन्ने सिंह ने शाम करीब आठ बजे बताया कि सादुलपुर रेलवे पुलिस से सूचना मिली कि रेलवे स्टेशन पर एक बालक लावारिस हालत में घूम रहा है। इसके बाद टीम मौके पर पहुंची और बालक का रेस्क्यू कर उसे Churu के चाइल्ड हेल्पलाइन ऑफिस लाया गया, जहां उसकी काउंसलिंग की गई तो सामने आया कि नाबालिग की उम्र करीब आठ साल है, जो अपना नाम शिवा बता रहा है। बालक कहां का है और किस तरह से सादुलपुर रेलवे स्टेशन पहुंचा, यह पता नहीं लग पाया है। उन्होंने बताया कि अब उसके परिजनों की तलाश की जा रही है। चाइल्ड हेल्पलाइन के जिला परियोजना अधिकारी ने लोगों से अपील की है कि जिस किसी भी व्यक्ति को इस बालक के बारे में पता हो, वह चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क कर सकता है।
सादुलपुर रेलवे पुलिस के द्वारा सूचना मिली कि एक लगभग एक आठ वर्षीय बालक है जो कि लावारिस हालत में मिला है और सूचना के आधार पर चाइल्ड हेल्पलाइन की टीम है वो मौके पर पहुंची और ये बच्चा है राष्ट्रीय बाल संरक्षण अधिकार आयोग के द्वारा चलाए जा रहे अभियान पेन इंडिया के तहत इस बालक का रेस्क्यू किया गया है और अब बालक को चाइल्ड हेल्पलाइन ऑफिस Churu लाया गया है, जहां पर बालक से पूछताछ की गई है तो बालक सिर्फ अपना नाम है वो शिवा बता रहा है, इस इससे ज्यादा कुछ नहीं बता पा रहा है। और अब बालक का सामान्य स्वास्थ्य परीक्षण करवाया जाएगा और उसके बाद बाल कल्याण समिति पेश किया जाएगा सर। साथ ही चाइल्ड हेल्पलाइन के द्वारा बालक के परिजनों का पता लगाने का प्रयास है वो किया जा रहा है सर।